अभी जो सरकार चल रही है तो समझ लिजे सभी जारखंडियों का दिल जल रहा है और अभी हेमन सरकार को खुला चेतावनी है कि ये तीन दिन जो बचा हुआ है तुम्हारे लिए बहुती स्वरनिम्पल है तुमको 30 सीड नहीं पूरा 60 सीड देंगे बहुमत देंगे तुम्ह निर्मलकर दादा निर्मलकर नाम देखू होए ना बदनाम करून उल्गूलान करून उल्गूलान बनेगी 10-15 दिन अगले महिने में ये सरकार सोता ही गीर जाएगी और हमारे जारखंड में राष्टपति सासन लागू होगा और हम लोग ये खेतों में आजखलियानों में जो हमारे नवयुवक स्टूडेंट जो दिख रहे हैं जो 1922 का खथियान आधारी नियोजन निती हमको तो लगता है कि ढाइडाई कॉंग्रेस और जेमेम का दोनों में कारेकाल है हो सकता है 10-15 दिन अगले महिने में ये सरकार सोता ही गीर जाएगी और हमारे जारखंड में राष्टपति सासन लागू होगा आधारी नियोजन निती आस्थानिय निती का मांग कर रहे हैं हमारे माताबहन जो कर रहे हैं वो लोग सकता परिवर्तन करके हम लोग हमारे जो नया उल्गुलान जो हो रहा है अभी इसी में से सभी लोग जाएंगे और जितने पिधान सभा के अंदर में जो बैठे हुए हैं जो हमारे जारखंड का सबसे बड़ा मंदीर है जहां जारखंडियों के हित के लिए निती निल्धारन होना चाहिए वहाँ बाहरीयों को सन रक्षन दिया जा रहा है यह हम सभी के प्रूप से हम लोग अपना मांग रखते आ रहे हैं वह हमको दे दो मेरा अधिकार दे दो मेरा हग दे दो अगर जवरत पड़ा तो हम लोग पूरा जारखंड बंद करेंगे आर्थिक नागे बंदी करेंगे जितना ये चोरो दलालों का जो तीजोरी भर रहा है सब एक मैना म हम जिने चून के लाते हैं छेतर में आते हैं तो बहुत बड़े-बड़े वादे करते हैं कि हम ये कर देंगे वह कर देंगे विधान सभा के पडल पर उसके बारे में कभी नहीं कहा कि आपके लिए हम ये कर देंगे वह कर देंगे हम लोग को नाला बना देंगे रोड बना हो भाई है निए हम इनके 1932 खतियान चाहिए तो चाहिए अब बाकी तो एका रोड नाला बना ले वो हमिन का कैसे बनता हो नहीं बनता हो हम इन तीन रात स्रमदान करका बहुत कुछ बना दे ले वो आज के एकस्वी सा दसदी में हम इनके जनता में बहुत दम हो आज तोके उखाड के कहा फेक देवो उपतो नहीं चलता हो तेगो गाना हो सुन ले अभी ताजा ताजा बना ले वो माय बहिन के समर्पित हो जे मजदुर की सान जारे खांडेक इदादा जारे खांडेक सान है के वतिसी के खतियान करू नौल गुलान बिर बिर सासी दुकानू देलाएं आपन जाने भाई देलाएं बाली दान निर मले कर दादा निर मले कर नाम देखू होए ना बदनाम करू नौल गुलान मैं माटी बचे के चाही मैं माटी बचल रहे इकर राखू ध्यान ए भाई इकर राखू ध्यान चौकी दारी इदादा चौकी दारी सबे करू तबे बची पहेचान करू नौल गुलान जागा जागा माए बाहिन जागू जावान ए भाई मजदुर की सान ए भाई मजदुर की सान सबसे पहले तहम अपना माबहन और हमारे जो अभी सिक्सित भाई बंधु हैं जो सडकों में हैं उनसे हम पुना आगरा करेंगे कि अभी तक जो हम लोग अभी सोचे हुए हैं कि निकले की नहीं निकले वह इसे भाई ये काना के माध्यम से भी हमने ये पर्यास किया कि जो लोग अभी तक इस अंदलों से नहीं जुड़ पाये हैं उलोग जुड़ने का पर्यास करें और अभी जो सरकार चल रही है तो समझ लिजे सभी जार्खनियों का दिल जल रहा है और अभी हमन सरकार को खुला चेतावनी है कि ये तीन दिन जो बचा हुआ है तुम्हारे लिए आँ पहुत है तुमको 30 सीत नहीं पूरा 60 सीट देंगे बहुमत देंगे तुम्हारी सरकार ही इसलिए पूर्ण भहुमत की सरकार बनेगी नहीं चल तो जार खंडी भी नहीं तो तो 1932 के खत्यान के विरूद में भी है। उनका कहना है कि अगर 1932 खत्यान अगर लागू होगा तो जारखंड जलेगा। जारखंडी हो तुम जारखंड में होली बनाओ ना यहां का भासा संस्कृति को अपनाओ ना आव हमेर साथे चुमर केल। आव सरूल में इसलिए जो कोई जारखंड में रहना है और हमें जीयों खाओ कोई दिकत नहीं है। लेकिन जारखंड जो तोरने का काम करने का अधिकार चिरने का काम करेगा। जारखंडी को जो टोकेगा जारखंडी उसे ठोकेगा। वेड़ा!